Hey guys hi how are you आज हम आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम लोग सीखेंगे कि how to find molecular mass of a compound. तो गाइस सबसे पहले इसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का। तो गाइस देखेंगे हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड एक एग्जांपल ले लिए, इसका फार्मूला देखते हैं सबसे पहले। तो इसका फार्मूला आता है एन ए ओ एच। तो गाइस हम लोग सबसे पहले इसमें देखेंगे कि ये सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कंपाउंड है तीन एटम से मिलकर बना हुआ है। फर्स्ट एटम जिस जो है वो सोडियम, सेकेंड एटम है ऑक्सीजन और थर्ड एटम है हाइड्रोजन। तो सबसे पहले हम गाइस इससे पहले वाले वीडियो में देखे थे कि how to find a atomic mass of a atom. तो देखते हैं सोडियम एक सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है इलेवन, जो कि एक ऑड नंबर है। तो इसमें हम लोग फार्मूला देखे थे, इसे देखे थे कि जिसका ऑड नंबर रहेगा उसमें इंटू टू प्लस वन करते हैं उसका मास निकालने के लिए। तो इसके साथ करेंगे तो सोडियम का इलेवन इंटू टू हो जाएगा twenty two plus one twenty three A M U. दूसरा लेंगे ऑक्सीजन जिसका एटॉमिक नंबर होता है एट, जो कि एक इवन नंबर है, इसमें इंटू टू करेंगे गाइज तो हो जाएगा sixteen A M U. And third जो हमारा हाइड्रोजन है इसका होता है वन एटॉमिक नंबर और इसका मास भी होता है one A M atomic mass unit. तो गाइस हम लोग इसके लिए क्या करेंगे कि सबका मास पहले निकालिए अलग अलग, उसके बाद सबको जोड़ देंगे तो हो जाएगा forty nine A M U atomic mass unit इसको कहते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड का मास हो जाएगा forty nine A M U. Guys इसी तौर पे हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं कैल्शियम ऑक्साइड। तो गाइस हम लोग देखेंगे ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है दो एटम से मिलकर बना हुआ है, एक है कैल्शियम और दूसरा है ऑक्सीजन। तो इसका मास निकालेंगे गाइस। सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या कि कैल्शियम जिसका एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी, जो कि एक इवन नंबर है, इसको इंटू टू करेंगे तो इसका मास निकलेगा। तो twenty into two forty A M atomic mass unit. और गाइस ऑक्सीजन का देखेंगे तो जिसका एटॉमिक नंबर होता है एट, जो कि ये भी एक इवन नंबर है, इसमें भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटीन ए एम। तो गाइस हम लोग टोटली देखेंगे कि इस कंपाउंड का कैल्शियम ऑक्साइड का एटॉमिक मास यूनिट क्या है। तो यहाँ पे आया हम लोग का fifty six A M atomic mass unit. Guys इसी तौर पे हम एक तीसरा एग्जांपल भी लेके देखते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो गाइस इसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। इसका एटॉमिक मास निकालने की कोशिश करेंगे गाइस। सबसे पहले देखेंगे ये तीन एटम से मिलकर बना हुआ है। पहला है कैल्शियम, दूसरा है ऑक्सीजन और तीसरा गाइस है हाइड्रोजन। तो हमने इसका मास निकालेंगे। कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है गाइस ट्वेंटी, जो कि एक इवन नंबर है, इसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा forty A M atomic mass unit. So guys देखेंगे सेकेंड एटम जो हमारा है ऑक्सीजन, जिसका एटॉमिक नंबर होता है एट, इसमें भी इवन जो कि एक इवन नंबर है, इसमें भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑक्सीजन का एटॉमिक मास यूनिट निकलेगा, जो कि हो जाएगा सिक्सटीन एटॉमिक मास यूनिट। और गाइस देखेंगे थर्ड में हमारा हाइड्रोजन है, जिसका एटॉमिक नंबर वन होता है और इसका एटॉमिक मास भी वन ही होता है। तो गाइस सबसे पहले देखेंगे कि इसका मास निकालेंगे तो one into one is equal to one atomic mass unit हो जाएगा। गाइस इतना पर हम लोग का कहानी फंस जाएगा। तो इसके आगे भी क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का ट्वाइस है, तो जो ऑक्सीजन का मास आया है उसमें भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे अकॉर्डिंग टू यहाँ के अनुसार रहेगा thirty two A M U, और हाइड्रोजन में भी दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका बचेगा टू ए एम यू। तो गाइस टोटली हम लोग देखेंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जो कंपाउंड है उसका मास देखेंगे तो हो जाएगा forty plus thirty two plus two is equal to guys हो जाएगा ये हमारा।